नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड आपका एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं दो आदतों को लेके आपको कुछ बताना चाहता हूं। फ्रेंड, सबसे पहली आदत जो कि आपको हमेशा के लिए छोड़नी है और दूसरी आदत जो आपको हमेशा के लिए अपनी लाइफ में जोड़नी है। फ्रेंड, इन दो आदतों के बारे में आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। यदि चैनल पर नए हैं तो ज़रूर ही सब्सक्राइब कर लेना, लाइक नहीं किया तो अब भी लाइक कर दो। लास्ट में वीडियो के आपको ज़रूर ही बताना है आज का वीडियो आपको जानकर कैसा लगा। ठीक है फ्रेंड, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा जो आदत आपको हमेशा से अपनी लाइफ से डिलीट करनी है वो कौन सी आदत है। ध्यान से वीडियो को सुनते रहना, बिना स्क्रिप्ट करे सुनना। ठीक है फ्रेंड, देखिए, देर रात को खाना खाने की आदत और खाना खा के सोने चले जाना। यकीन मानना फ्रेंड, यह आदत आपकी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक है। इस आदत से आपको मोटापा जल्दी आएगा, आपको नींद नहीं आएगी, आपको डायबिटीज़ यानी कि मधुमेह की बीमारी हो जाएगी और आप शरीर से कमज़ोर होने लगेंगे, आपके हाथ पैरों में दर्द बना रहेगा। इसलिए फ्रेंड, इस आदत को अपनी लाइफ से आज ही डिलीट कर देना। देर रात को ज़्यादा खाना नहीं खाना चाहिए और कभी-कभार आपने देर रात को खाना खा ही लिया तो कम से कम 30-35 मिनट आपको टहलना चाहिए, जल्दी जल्दी टहलना चाहिए, ना कि खाना खा के आपको सोना चाहिए। इन इस आदत को तो आज आप अपनी लाइफ से तुरंत ही डिलीट कर देना, नहीं तो आगे चल के आपको इस आदत के कारण बहुत ही ज़्यादा नुकसान उठाने वाले हैं। इसलिए फ्रेंड, इस आदत को अपनी लाइफ से हमेशा के लिए छोड़ देना। ठीक है फ्रेंड। फ्रेंड, दूसरी आदत जो कि महिलाओं को तो ख़ास तौर से इस आदत को अपनाना ज़रूर ही चाहिए। महिलाओं के खून में हीमोग्लोबिन की कमी रहती है, इसलिए उनको यह काम ज़रूर ही करना चाहिए। थोड़ा सा गुड़ का टुकड़ा लिया और थोड़े से चने लिए, वो भी सिके हुए चने, इसको खाने की आदत आप डाल लीजिए। यदि आप ऐसा करेंगी तो आप लाइफ टाइम स्वस्थ रहेंगी, आपकी फिटनेस एकदम परफेक्ट रहेगी, आपका चेहरा, आपकी बॉडी की स्किन एकदम चमकदार और सुंदर बनी रहेगी कई सालों तक।
यकीन मानना, आपकी उम्र चाहे साठ की हो जाए या पैंसठ की हो जाए, लेकिन आपकी फेस पर, आपकी फेस की स्किन पर ऐसी सुंदरता बनी रहेगी जैसे कि आप अभी अठारह की हैं। इसलिए इस आदत को आपको आज से ही डाल लेनी है। तो फ्रेंड, इन आदतों के बारे में आपको जानकर कैसा लगा मुझे लास्ट में कमेंट करके आप ज़रूर ही बता देना। तो आज का वीडियो देखने के बाद मुझे ज़रूर ही यकीन हो गया है कि आपको ज़रूर ही वीडियो पसंद आया है। तो फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।